मैं डॉक्टर हेमलता काटे। आज हम देखने वाले हैं महादेवी वर्मा लिखित नीलकंठ का अंतिम हिस्सा। इसके पूर्व हमने इसके दो भाग देख लिए हैं। पहले भाग में हमने ये देख लिया है कि स्वयं लेखिका अर्थात महादेवी वर्मा जी नकास कोने से, बड़े मियाँ से मोर के दो बच्चों को लेकर आती है। दूसरे भाग में देखा कि उन्हें बड़े जतन से वह संभालती है और थोड़े ही समय में वह मोर के बच्चे उनके अन्य घर के सदस्यों के जो जीव जंतु है, पशु पंछी है, उनके वह सरदार बन जाते हैं। यानी वह मोर उनका नेतृत्व करता है। साथ ही साथ मोर में यह गुण है, इसीलिए वह कार्तिकेय का वाहन बना हुआ था। इसके बारे में महादेवी जी ने यहाँ चित्रण किया है। आज हम अंतिम हिस्सा देख लेंगे। मोर का नाम है नीलकंठ और मोरनी का नाम है राधा। नीलकंठ और राधा इनके साथ और क्या होता है और राधा को अकेलापन क्यों महसूस होता है, यह संस्मरण के अंतिम हिस्से में महादेवी जी ने चित्रित किया है। इसका आज हम चित्रण करेंगे या स्पष्टीकरण करेंगे। देखते हैं महादेवी वर्मा लिखित नीलकंठ इस संस्मरण का अंतिम हिस्सा। मयूर को कार्तिकेय ने अपना वाहन चुन लिया था, कारण मयूर एक कलाप्रिय वीर पक्षी है, हिंसक मात्र नहीं है। इसी से उसे बाज, चील आदि की श्रेणी में नहीं रखा जाता। बाज और चील जो पक्षी है, इनकी श्रेणी में मोर को नहीं रखा जाता, जिनका जीवन ही क्रूर कर्म से भरा हुआ है। यानी बाज और चील का जीवन क्रूर कर्म से भरा हुआ है, ऐसा मोर का नहीं है। नीलकंठ में उसकी जातीयगत विशेषता तो थी ही, यानी मोर में उस नीलकंठ में जातिगत विशेषता थी, वह कलाप्रिय है, वीर पक्षी है और सबको संभाल कर लेने वाला है। अतः वह जातिगत विशेषताओं से परिपूर्ण है। महादेवी जी के घर में आने के बाद उसका मानवीकरण भी हो गया। मेघों की सावली छाया में अपने इंद्रधनुष के गुच्छों जैसे पंखों को मंडलाकर बनाकर जब वह नाचता था, मंडलाकार बनाकर जब वह नाचता था, तब उस नृत्य में एक सहजात लय ताल रहता था। आगे पीछे दाहिने बाएं क्रम से घूमकर वह किसी अलक्ष्य सम पर ठहर ठहर कर जाता था। उसका नृत्य एक कैसा है, एक सहजात लय ताल है, इसका चित्रण महादेवी जी में करती है। राधा नीलकंठ के समान नहीं नाच सकती, परंतु उसकी गति में छंद रहता था। वह नृत्यमग्न नीलकंठ के दाहिने और के पंखों को छूती हुई बाईं ओर निकल जाती और बाएँ पंखों को स्पर्श कर दाहिनी ओर निकल जाती। यानी वह नीलकंठ के समान राधा नृत्य नहीं कर सकती, लेकिन नृत्य करते हुए नीलकंठ के साथ वह भी नाचती थी। इस प्रकार उसकी परिक्रमा में भी एक पूरक ताल का परिचय मिलता था। नीलकंठ ने कैसे समझ लिया कि उसका नृत्य मुझे बहुत भाता है? यानी नीलकंठ जो मंडलाकार नृत्य करता है, वह महादेवी जी को भाता है, न जाने उसने कैसे समझ लिया था। इसीलिए वह जब भी महादेवी जी उनके सामने आती, वह नाचता था। यह तो नहीं बताया जा सकता, परंतु अचानक एक दिन वह मेरे जाली घर के पास पहुँचते ही अपने झूले से उतरकर नीचे आ गया। पंखों का सतरंगी मंडलाकार छाता तान कर नृत्य की भंगिमा में खड़ा हो गया। तब से यह नृत्य भंगिमा नित्य का क्रम बन गई थी। प्रायः मेरे साथ कोई न कोई देशी विदेशी अतिथि भी पहुँच जाता था और नीलकंठ की मुद्रा को अपने प्रति सम्मान सूचक समझकर विस्मयाभूत हो उठता था। कई विदेशी महिलाओं ने उसे परफेक्ट जेंटलमैन की उपाधि दी थी। उसका नृत्य देखकर जो महादेवी जी के साथ विदेशी महिलाएँ आती थी, उन्होंने उसे परफेक्ट जेंटलमैन की उपाधि दी थी। जिस नुकीली पैनी चोंच से वह भयंकर विषधर को खंड खंड कर सकता था, उसी से मेरी हथेली पर रखे हुए भुने हुए चने ऐसी कोमलता से हौले हौले उठाकर खाता था कि हँसी भी आती थी, विस्मय भी होता था। फलों के वृक्ष से अधिक उसे पुष्पित और पल्लवित वृक्ष भाते थे। वसंत में जब आम के वृक्ष सुनहली मंजरियों से लज जाते, अशोक के नए लाल पल्लवों से ढक जाता था, तब जाली घर में वह इतना अस्थिर हो उठता था कि उसे बाहर छोड़ देना पड़ता था। पर जब तक राधा को भी मुक्त न किया जाए, वह दरवाजे के बाहर ही उपालंब की मुद्रा में खड़ा रहता था। उपालंब यानी शिकायत। मंजरियों के बीच उसकी नीलाभ झलक संध्या की छाया से सुनहले सरोवर में नीले कमल दलों का भ्रम उत्पन्न कर देती थी। मंजरी यानी लता। हवा से तरंगायत अशोक के रक्तिमाभ पत्तों में भी वह मूँगे के फलक के पर मरकत से बना चित्र जान पड़ता था। नीलकंठ और राधा की सबसे प्रिय ऋतु है वर्षा। वर्षा ऋतु थी उनकी प्रिय। मेघों के उमड़ आने से पहले ही वे हवा में उसके सजल आहट पा लेते थे और तब उनकी मद्र केका की गुंज अनगुंज तीव्र से तीव्र होती हुई मानो बूंदों के उतरने के लिए सोपान पंक्ति बनने लगती थी, यानी ऊपर चढ़ने का रास्ता।
मद्र केका यानी सुंदर आवाज़ उनकी गूंज उठती थी और उन बूंदों को उतरने के लिए वह सीढ़ी बन, बनाती थी। मेघ के गर्जन के ताल पर ही उसके तन में नृत्य का आरंभ होता। फिर मेघ जितना अधिक गरजता, बिजली जितनी अधिक चमकती, बूंदों की रिमझिमाहट जितनी तीव्र होती जाती, नीलकंठ के नृत्य का वेग उतना ही अधिक बढ़ता जाता और उसकी केका का स्वर उतना ही मद्र से मद्रतर होता जाता, यानी सुंदर से सुंदर होता जाता। वर्षा के थम जाने पर वह दाहिने पंजे पर दाहिना पंख, बाएँ पर बायां पंख फैलाकर सुखाता। कभी कभी वे दोनों एक दूसरे के पंखों से टपकने वाली बूंदों को चोंच से पी पी कर पंखों का गीलापन दूर करते थे। इस आनंदोत्सव की रागिनी में, यह आनंदोत्सव था दोनों के जीवन में, इस रागिनी में एक बेमेल स्वर कैसे बज उठा, यह भी एक करुण कथा है। इस करुण कथा को भी महादेव जी ने इस संस्मरण में चित्रित किया है। एक दिन मुझे किसी कार्य से नकास कोने से निकलना पड़ा। बड़े मियाँ ने पहले के समान कार को रोक लिया। इस बार किसी पिंजरे की ओर नहीं देखूँगी, यह संकल्प करके मैंने बड़े मियाँ की विरल दाढ़ी और सफ़ेद डोर से कान में बंधे बंधी ऐनक की ओर ही ध्यान केंद्र किया था। पर बड़े मियाँ के पैरों के पास जो मोरनी पड़ी थी, उसे अनदेखा करना कठिन था। मोरनी बिल्कुल राधा जैसी थी। उसके मूंज से बंधे दोनों पंजों की उंगलियाँ टूटकर इस प्रकार एकत्र हो गई थी कि वह खड़ी ही नहीं हो सकती थी। यानी उसकी जो पैर है बिल्कुल सरकंडी के जो हिस्सा होता है, ऊपरी भाग होता है छिलका, उस प्रकार वह छिलके निकल रहे थे, सरकंडी के छिलके निकलते, उस पर उसके, उस प्रकार उसके पैर के छिलके निकल रहे थे, ऐसे पैर उसके बंधे हुए थे। बड़े मियाँ की भाषण में फिर से दौड़ने लगी। बड़े मियाँ ज़्यादा बोलते हैं, इसके पहले ही कहा, महादेवी जी ने उसे भाषण मेल कहा है। देखिए गुरुजी, वह महादेव जी को गुरु कहता है, देखिए गुरुजी, कमबख्त चिड़ी मार चिड़ी मार ने बेचारी का क्या हाल किया है। ऐसे कभी चिड़िया पकड़ी जाती है? आप न आई होती तो मैं उसी के सिर से इसे पटक देता, पर आपसे भी यह अधमरी मोरनी ले जाने को कैसे कहूँ? सारांश यह है कि सात रुपए देकर उसकी बातें सुनकर महादेवी जी के मन में दया भाव उत्पन्न हो गया और वह सात रुपए देकर उसे खरीद कर ले आई। उसे अपनी अगली सीट पर रखवा कर घर ले आई। एक बार फिर से मेरे पढ़ने लिखने का कमरा अस्पताल बन गया। पंजों की मरम्मत पट्टी देखभाल करने पर वह महीने भर में अच्छी हो गई। वह जो मुरनी लेकर आई थी वो महीने भर में अच्छी हो गई। उंगलियाँ वैसी ही टेढ़ी मेढ़ी रही, उंगलियाँ उसकी टेढ़ी मेढ़ी रही, परंतु वह ठूंठ से पंजों पर डगमगाती हुई चलने लगी। तब उसे जाली घर में पहुँचाया गया। नाम रखा कुब्जा।
नाम उसका कुब्जा रखा है, अतः कुब्जा की तरह वह उसका स्वभाव भी निकला। प्रमाणित उसने किया अपने इस नाम को, कारण कुब्जा का अर्थ है धूर्त स्त्री, कुबड़ी स्त्री। उसी के अनुसार उसका स्वभाव भी निकला, कारण उसने राधा और नीलकंठ को अलग करने का प्रयास किया है। अब तक नीलकंठ और राधा साथ साथ रहते थे। अब कुब्जा उन्हें साथ देखते ही मारने दौड़ती। चोंच से मार मार कर उसने राधा की कलगी नोच डाली, पंख नोच डाले। कठिनाई यह थी कि नीलकंठ उससे दूर भागता था और उसके साथ रहना नहीं चाहता था। न किसी जीव जंतु से उसकी मित्रता थी, न किसी को नीलकंठ के समीप आने वह देना चाहती थी। उसी बीच राधा ने दो अंडे दिए, जिनको पंखों में छिपाई बैठी रहती। पता चलते ही कुब्जा ने चोंच मार मार कर राधा को ढकेल दिया और फिर अंडे फोड़कर ठूंठ जैसे पैरों से सब और छितरा दिए। हमने उसे अलग बंद किया तो उसने दाना पानी छोड़ दिया और जाली पर सिर पटक पटक कर घायल कर दिया। इस कलह कोलह से और उससे भी अधिक राधा की दूरी से बेचारे नीलकंठ की प्रसन्नता का अंत हो गया। कई बार वह जाली के घर से निकल भागा। एक बार कई दिन भूखा प्यासा आम की शाखाओं में छिपा बैठा रहा, जहां से बहुत पुचका कर मैंने उसे उतारा। एक बार मेरी खिड़की के शेड पर छिपा रहा। मेरे दाना देने पर वह सदा के समान पंखों को मंडलाकार बनाकर खड़ा हो जाता था। उसकी चाल में थकावट, आंखों में एक शून्यता रहती थी। वह दाना देने पर पंखों को फैलाता, लेकिन उसमें एक शून्यता थी। अपनी अनुभवहीनता के कारण ही मैंने आशा की थी कि थोड़े दिन बाद सब मेल हो जाएगा। अंत में तीन चार मास के उपरांत एक दिन सवेरे जाकर देखा कि नीलकंठ पूंछ पंख फैलाए धरती पर उसी प्रकार बैठा हुआ है, जैसे खरगोश के बच्चों को पंखों में छिपाकर बैठता था। मैंने पुकारने पर भी उसने न उठने का संदेह हुआ। वास्तव में उस वक्त नीलकंठ मर गया था। क्यों का उत्तर अब तक नहीं मिल सका। न उसके कोई बीमारी हुई, न उसके रंग बिरंगे फूलों के स्तबक जैसे शरीर पर किसी चोट का चिन्ह मिला। मैं अपने शाल में लपेटकर उसे संगम ले गई। जब गंगा की बीच धारा में उसे प्रवाहित किया तो उसके पंखों की चंद्रिकाओं से बिंबित प्रतिबिंबित होकर गंगा का चौड़ा पाट एक विशाल मयूर के समान तरंगित हो उठा। नीलकंठ के न रहने पर राधा निश्चेष्ट सी कई दिनों दिन कोने में बैठी रही। वह कई बार भागकर लौट आया था।
अतः वह प्रतीक्षा के भाव से द्वार पर दृष्टि लगाए रहती थी। पर कुब्जा ने कोलाहल के साथ खोज ढूंढ आरंभ की। खोज के क्रम में वह प्रायः जाली का दरवाज़ा खुलते ही बाहर निकल आती। आम, अशोक, कचनार आदि की शाखाओं में नीलकंठ को ढूंढती रहती। एक दिन वह आम से उतरी ही थी कि कजली यानी अल्सेशियन कुत्ती सामने पड़ गई। स्वभाव के अनुसार उसने कजली पर चोंच से प्रहार किया। परिणामतः कजली के दो दांत उसकी गर्दन पर लग गए। इस बार उसका कलह कोलाहल और द्वेष प्रेम भरा जीवन बचाया न जा सका। परंतु तीन पक्षियों ने मुझे पक्षी प्रकृति की विभिन्नता का परिचय दिया था। वह मेरे लिए विशेष महत्व का रखता था। राधा अब प्रतीक्षा में दुकेली है। आषाढ़ में जब आकाश मेघाच्छन्न हो जाता है, तब वह कभी ऊँचे झूले पर और कभी अशोक की डाल पर अपनी केका को तीव्र से तीव्र करके नीलकंठ को बुलाती रहती। अतः अब राधा अकेली है, नीलकंठ की प्रतीक्षा कर रही है। यह महादेवी ने इन पक्षियों के संस्मरण को यहाँ चित्रित किया है। आपने सुना, धन्यवाद।